नमस्कार, आप देख रहे हैं महुआ खबर और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। यूपी उत्तराखंड के इस खास बुलेटिन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस बुलेटिन में हम आपको दिखाएंगे उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की तमाम बड़ी खबरें जो आज दिन भर चर्चा में रही। देखिए हमारी ये खास बुलेटिन। बीजेपी ने किया नामांकन तारीखों का ऐलान, मुख्य निर्वाचन अधिकारियों की बड़ी बैठक, चुनावों को लेकर Akhilesh Yadav की मांग। उत्तरकाशी में फिर हुआ भयंकर भूस्खलन, पूर्व विधायक विनय शंकर की संपत्ति जब्त, ग्रामीणों की चेतावनी, रोड नहीं तो वोट नहीं। मैनपुरी सीट पर निष्पक्ष चुनाव कराने की समाजवादी पार्टी ने की मांग, कहा डीएम एसपी समेत कई अधिकारियों को हटाए चुनाव आयोग। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में फिर हुआ बड़ा भूस्खलन, सड़क बनाने के लिए पहाड़ी काटने के दौरान हुआ हादसा। पूर्व विधायक विनय शंकर तिवारी पर ईडी की बड़ी कार्रवाई, कंपनी गंगोत्री एंटरप्राइजेस की तीस दशमलव आठ छह करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त। अमेठी में ग्रामीणों का फूटा गुस्सा, नेताओं को कहा रोड नहीं तो वोट नहीं, नेताओं शर्म करो। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर उत्तराखंड में आचार संहिता लागू, चालीस हजार से अधिक सरकारी और निजी संपत्तियों से हटाए गए चुनाव प्रचार सामग्री। विश्व प्रसिद्ध बरसाना में खेली गई प्रेम भरी लठमार होली, हुरियारिनों ने खूब चलाई लाठियां। यूपी के मुख्य निर्वाचन अधिकारी नवदीप रिणवा ने राजधानी में अपने कार्यालय में मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक की। इसमें भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशों की विस्तार से जानकारी दी गई। मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों को बताया कि राज्य के लिए विधानसभा निर्वाचन की अधिकतम सीमा 40 लाख रुपए और लोकसभा निर्वाचन की अधिकतम सीमा पंचानवे लाख रुपए निर्धारित की गई है। उन्होंने बताया कि प्रत्याशी को दस हजार से अधिक की सभी प्राप्तियां और भुगतान बैंक के माध्यम से ही करना होगा। समाजवादी पार्टी ने मैनपुरी में निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए डीएम, एसपी समेत कई अधिकारियों को हटाने की चुनाव आयोग से मांग की है। पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देश पर प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल ने प्रदेश के मुख्य निर्वाचन अधिकारी को स्वतंत्र, निष्पक्ष और निर्भीक चुनाव की अपील की है। उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी के लोकसभा प्रत्याशियों के नामांकन 22 से 27 मार्च तक होंगे। सभी प्रत्याशियों के नामांकन कार्यक्रम में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी मौजूद रहेंगे। इन कार्यक्रमों में केंद्रीय नेताओं की भी मौजूदगी हो सकती है। वहीं हरिद्वार सीट पर 23 मार्च को त्रिवेंद्र सिंह रावत ऑनलाइन नामांकन करेंगे। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में सड़क बनाने के लिए पहाड़ी काटने के दौरान भूस्खलन हुआ। वहीं मजदूरों ने भागकर अपनी जान बचाई। मिली जानकारी के मुताबिक भूस्खलन की वजह से कई घरों में दरारें भी आई हैं। उत्तराखंड में लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू हो चुकी है। इस दौरान पुलिस महानिदेशक अभिनव कुमार ने बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि सभी पुलिस अधिकारियों को आचार संहिता को सख्ती से लागू करने के निर्देश दिए गए हैं। डीजीपी ने कहा कि आचार संहिता का उल्लंघन करने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा।
पूर्व विधायक विनय शंकर तिवारी की कंपनी गंगोत्री एंटरप्राइजेस की तीस दशमलव आठ छह करोड़ रुपए की संपत्तियों को ईडी ने जब्त किया है। ईडी ने बैंकों का सात सौ चौवन करोड़ रुपए हड़पने के मामले में ये बड़ी कार्रवाई की है। इसी के साथ ईडी ने लखनऊ, नोएडा और गोरखपुर में बारह चल और अचल संपत्तियों को जब्त किया है। बीजेपी के प्रदेश चुनाव प्रभारी दुष्यंत गौतम ने कांग्रेस पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि आज विपक्ष की कमर टूट चुकी है और उससे उम्मीदवार तक नहीं मिल पा रहे हैं। उनके लोग चुनाव लड़ने से मना कर रहे हैं। पार्टी कार्यालय में मीडिया कर्मियों से बातचीत के दौरान गौतम ने कहा कि बीजेपी ने हर सीट को पांच लाख के अंतर से जीतने का संकल्प लिया है। पार्टी कार्यकर्ता इस संकल्प को पूरा करने के लिए लगातार मेहनत भी कर रहे हैं। चुनाव आयोग के प्रमुख सचिव गृह संजय प्रसाद को हटाने के आदेश के बाद मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा को गृह विभाग का भी चार्ज दिया गया है। नए प्रमुख सचिव की तैनाती तक वे इस पद पर बने रहेंगे। आयोग को इस पद के लिए पैनल भेजने के लिए छह से ज्यादा अफसरों के नाम देर शाम तक तय किए। इन्हीं में से तीन अधिकारियों के नामों का पैनल मुख्यमंत्री से चर्चा के बाद भारत निर्वाचन आयोग को भेजा जाएगा। लोकसभा चुनाव को लेकर अंबेडकर नगर के एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज सदरपुर के ऑडिटोरियम में बैठक का आयोजन किया गया। इस दौरान चुनाव को लेकर चर्चा की गई। साथ ही प्रशासनिक अधिकारियों ने लोकसभा चुनाव को पारदर्शी और निष्पक्ष बनाने के लिए प्लानिंग की। लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां जोरों शोरों से तैयारियां कर रही है। वहीं जनता भी इस बार सजग है। जनता इस बार वोट डालने से पहले अपनी मांगे पूरी करवाना चाह रही है। ताजा मामला अमेठी का है, जहां पूर्णता बहिष्कार का बोर्ड लगाया गया, जिसमें लिखा है, रोड नहीं तो वोट नहीं, नेताओं शर्म करो। ग्रामीणों ने गांव में जगह जगह लोकसभा चुनाव बहिष्कार का बोर्ड लगाकर अपनी मांगे सामने रख दी है। बांदा के अंतरा कस्बे में आठ किलोमीटर दूर स्थित खमहौरा गांव निवासी राकेश यादव का चयन यूपी पुलिस में उप निरीक्षक के पद पर हुआ। ट्रेनिंग के बाद वे अपने गांव पहली बार पहुंचे, जहां परिवार के साथ ही ग्रामीणों ने बैंड बाजे और फूल माला पहनाकर उनका स्वागत किया। उत्तराखंड में लोकसभा चुनाव के मद्देनजर आचार संहिता लागू होने के बाद चालीस हजार से अधिक सरकारी और निजी संपत्तियों से चुनाव प्रचार सामग्री हटा दी गई है। बता दें कि प्रदेश भर में नकदी, शराब आदि के प्रचलन पर रोक लगाने के लिए चेकिंग अभियान भी चलाया जा रहा है। श्रावस्ती में आचार संहिता को लेकर प्रशासन ने कई अभियानों के तहत अनियमितता को रोकने की कोशिश शुरू कर दी है। इसी कड़ी में पुलिस ने तीन अभियुक्तों को सूखे नशे की तस्करी के आरोप में गिरफ्तार किया। वहीं इस कार्रवाई के बाद ऐसे अभियानों में और भी तेजी दी गई।
श्रावस्ती में जमुनहा तहसील क्षेत्र के स्वीप कार्यक्रम के तहत प्राथमिक विद्यालय चंद्रखा बुजुर्ग में डीएम कृतिका शर्मा और एसपी घनश्याम चौरसिया की अध्यक्षता में मतदान जागरूकता चौपाल लगाई गई। इस चौपाल का उद्देश्य शत प्रतिशत मतदान बढ़ाना था। इस दौरान डीएम ने गांव की महिलाओं, आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों और ग्रामवासियों से सीधा संवाद कर उन्हें स्वयं मतदान करने और दूसरों को भी मतदान कराने के लिए अपील की। मथुरा में विश्व प्रसिद्ध बरसाना की प्रेम भरी लठमार होली खेली गई। हुरियारिन एकत्रित होकर रंगीली गली में नंदगांव के हुरियारों को मजाकिया अंदाज में पीटती नजर आई। नंदगांव के हुरियारे सर पर ढाल रखकर हुरियारिनों के लट से अपना बचाव करते हुए दिखे। वहीं प्रशासन की तरफ से पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था भी की गई। लोकसभा चुनाव में मीडिया समन्वय के लिए बीजेपी ने प्रभारी बनाए, साथ ही कमेटियों का भी गठन किया। वहीं आज मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने हरिद्वार रोड स्थित एक होटल में पार्टी के मीडिया सेंटर का औपचारिक उद्घाटन किया, साथ ही कार्यालय में प्रेस वार्ता भी की। पीलीभीत में साइबर ठगों का आतंक दिन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है। साइबर अपराधी ठगी के नए नए पैतरा अपना रहे हैं। पीलीभीत में साइबर ठग अधिकारियों के फोटो का इस्तेमाल कर रुपए मांग रहे हैं। ऐसे ही पीलीभीत के डीएम संजय कुमार सिंह की फोटो लगे व्हाट्सएप नंबर से शहर के कई लोगों को संदेश भेजे गए। खैरियत पूछने के बाद लोगों से रुपयों की मांग की गई, साथ ही शाम तक रुपए वापस भेजने की बात भी कही गई। व्हाट्सएप डीपी पर डीएम का फोटो और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट लिखा देख लोग हैरत में पड़ गए। जानकारी सामने आते ही डीएम संजय कुमार सिंह ने एसपी से मामले की जांच शुरू करने की बात कह दी। कोलतार की बंदरबाट रोकने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने 2022 में ही पीडब्ल्यूडी के कोलतार के सभी डिपो को बंद करने के आदेश दिए थे और अधिकारियों को 2022 में ही कोलतार नील दिखाकर शासन को रिपोर्ट भी भेज दी गई थी। बावजूद इसके पीलीभीत के डिपो से कोलतार की निकासी चोरी छिपे की जा रही है। डिपो से कोलतार निकलने पर डीएम और शासन से शिकायत भी की गई। हालांकि अब इन गोदामों में कोलतार कहां से आया, इसको लेकर विभागीय कर्मचारियों पर सवाल उठ रहे हैं। ललितपुर में बदमाशों के हौसले इतने बुलंद हो चुके हैं कि वो सरेआम दुकान में घुसकर दुकान में रखी हुई नकदी लूटकर रफूचक्कर हो गए। दरअसल एक गल्ला व्यापारी की दुकान में घुसकर दो बाइक सवार बदमाशों ने एक लाख की नकदी लूट ली और दुकानदार की आंखों में मिर्च का पाउडर डालकर फरार हो गए। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुटी है। यूपी में दबंगों का दबदबा बढ़ता ही जा रहा है। ताजा मामला श्रावस्ती का है, जहां बदमाशों ने दिन दहाड़े दुकानदार से मारपीट की। वहीं पीड़ित दुकानदार ने मारपीट कर लाखों की लूट का भी आरोप लगाया है। फिलहाल इस खास बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए महुआ खबर। नमस्कार।